नमस्ते भारत आज के वीडियो में हम जानेंगे घर तक इंटरनेट कैसे आता है और जब हम फॉन कॉल पर बात करते हैं तो वो कॉल पूरी संभब कैसे हो पाती है बाबू सोना जादूर टोना ही चीज करते हैं ये लोग इतनी लंबी लंबी बाता है करते हैं तो ये कैसे अब हो पाती है आज हम इंटरनेट की तहह तक पहुचाएंगे और ओप्टिकल फाइवर केवल को एक्स्प्लेइन करेंगे ये सैटरलाइट फॉन का क्या यूज होता इसके बारे में भी जानेंगे और यह आप लोगों ने ड्रम लगा हुआ देखा होगा टावरों पर इन लिए सौना को कलकत्ता में फोन लगा रहा है ठीक है ऐसा मान के चलो तो अब होता क्या यहां से फॉन से निकली तरंगे इस सैटरलाइट तक जाती है और सैटरलाइट से टकला कर फिर से सौना के पास जाती है अब उसमें क्या है बहुत ज्यादा गडबड हो सकती है यहां एक तो डिले हो सकता है क्योंकि पहले तो 22,000 मिल तक तरंगे चलें फिर बापास ऐसे जाए तो बाबु ने आज हेलो बोला है तो कल तक पहुचेगा उसके यह पास ठीक है एक तो टाइम का डिले यानि की समय में बहुत जादा देरी आ सकती है तो इसलिए इस सिस्टम को जो फॉर्गॉट किया जाता है नहीं इस तरीके से इंटरनेट आता है और बहुतों का डाउट यह रहता है कि भाईया जो मोबाइल टावर होते हैं वह सैटल लाइट से डायरेक्ट कनेक्ट रहते हैं इसलिए हम बात कर पाते हैं तो यह बिल्कुल भी सत्य नहीं है तो सत्य क् केस में होता है बता हूंगा कब होता है ठीक है अब यहां फे ध्यान दो होता क्या है की जाती है जिससे इस पर कोई अटेक करें क्योंकि भाइसाब यह कॉस्टली होता है बेल का अटेक हो गया है या फिर कुछ और प्रॉब्लम आ जाए तो वह जल्दी खराब ना हो इसकी जो डियूरेविलिटी होती है चलता है लगवाग 25 साल तक ठीक है और इसका मेंटिनेश कोस्ट भी बहुत आई होता है तो बड़ी बड़ी कंपनी जैसे की गूगल ऑप्टिकल फाइवर केबल विछाने का काम करती है रेलाइंस ने भी कई जगे विछाया है यूरोप में एसिया की करेक्टिविटी बनाई है ठीक है अब ध्यान दो जबी तो जो जीयो आया था उसने इंटरनेट इना सस्ता कर दिया क्योंकि बन टाइम इन्वेस्टमेंट होता है बस बीच-बीच में मैंटिनेंस का कोस्ट लगता है देखो यह पूरा का पूरा जाल देख रहे होंगे इस फोटो में किस तरीके से तारों का नेटवर्क बिछा रखा है अब यहां देह स्षा दी इस तरीके से इंटरनेशनल कतिविटी बन जाती है यानि कि एक देश में कैसे कैसे जाता है मंबna इंडिया में ना मुंबई में जंग सन है ऑप्टिकल फाइबर केबल का यानि की सारी की सारी लाइन जो है कनेक्ट होके मुंबई में आप पहुंची है ठीक है आगे ध्यान दो अब इससे बिचाया कैसे जाता है देख सकते हो आप कितनी बड़ी-बड़ी मसीन का इस्तमाल करके बिचाया जा रहा है यह होती है पूरी की पूरी ऑप्टिकल फाइबर केबल का यह देखो इसमें अंदर बहुत सारी बायर होते हैं इसके बारे में मैं अभी बताने वाला हूं आपको और देखो बीच वीच में क्या किया जाता है क्योंकि बहुत लंबी केबल होती है तो बीच करता है तारों पर यानिकि एंप्लीफायर क्या करता है उसकी स्पीड को बरकरार रखता है अब ध्यान दो एक ऑप्टिकल फाइवर केवल नहीं विचाते हैं जब भी विचाते हैं तब दो विचाते हैं क्यूंकि कोश्ट तो बहुत लग रहा है मानलों अगर पानी में किसी बजासे बेल मचली की बजासे या और भी किसी प्रकार से यह खराब हो जाती है तो एक केवल खराब होगी तो दूसरी से वही काम होता रहेगा और जैसे पता चलेगा कि यह केवल खराब हो गई है तो गोता खोड़ जाएंगे और उसको सही करके आ जाएंगे अगे अगर म थीटिलीन, फलाना, धखाना, अलुमिनियम की पूरी लेयर लेकिन यह सब जो कोटिंग की जाती है, इसकी सेक्यॉलटी के लिए की जाती है, मतलब का काम तो यही करती है, और आप्तिकल फाइबर केवल। आप्तिकल फाइबर केबल में क्या होता है यह टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन पर काम करती है ठीक है यानि कि इसमें लाइट की स्पीड से तरंगे जाती है ऐसे जग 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 करके इनी की मदद से इंटरनेट पहुंचाया जाता है लगभग 1000 जीबी पर सेकंड की अब हम समझते हैं पहले के मुबाइल फोन जो होते हैं उनसे हम बात क्यासे करते हैं और यह टावर में यह बाजा क्यूं होता है यह भी समझते हैं ड्रम टाइप का ठीक है चलो देखते हैं यह आप सब टावर देख रहे हो इन टावर्स को लगाने का भी बहुत कौश्ट होता क्या है मैं पूरी सिच्वेशन बता रहा हूं जैसे की टीयर वन कंपनी होती है यह ऑप्टिकल फाइवर केवल को विछाती है जैसे कि मैंने बता दिया रिलाइंस हो गई गूगल हो गई औरेंज हो गई इस तरीके से अब इसके बाद यह इंटरनेशनल करते हैं यह सब्सक्राइब इसमें बहुत बड़ी एहमी यह तर्टा गुरुप की भी है उसके अलावा टीयर थ्री कंपनी क्या करती है अपने घरों तक इंटरनेट और फॉन कॉल की सेवाएं प्रता प्रतान करती है तो यह काम कैसे होता है ध्यान दो अब टीयर थ्री कावर को 48 वोल्ट की DC सप्लाई चाहिए होती है डिरेक्ट करेंट से चलता है तो उसके लिए लाइट भी जाती है भारत में बहुत ज्यादा तो अब करते क्या है एक तो एसी सोर्स होता है अपने पास अल्टरनेट करेंट आ रहा है तो उसको इस्टा डेल्टा ट्रांस्फ की सप्लाई 48 वोल्ट पर देनी है लेकिन मानलों लाइट चली गी तो यह ट्रांस्पॉर्मर और यह सब जमेला तो किसी काम का नहीं है तो उसके लिए रखते हैं पाबर जनरेटर ठीके बिदूत की सप्लाई बतारों किस किस तरीके से जाती है तो यह होता तुमारा की सब्सक्राइब बताऊंगा का का रखता है एक टावर से तौर्ट का किनेक्शन करता है अभी बताऊंगा कैसे एक तावर से डूसरे टाइवर का connection यह करेगा अब एक company क्या करती है अपना microwave एंटीना लगा गई अब ताबर तो लगी गया तो दूसरी भी अपना चुपका जाती है जिससे खर्चा बच जाता है किराया देना पड़ता है सो दे देती होगी वो जिसने टाबर लगाया है उसको ठीक है अब उसके अलाबा य जैसे कि मुबाइल है मुबाइल के अंदर जब तुम बोलते हो हेलो हां बाबू कैसी हो तो यह microphone है ना microphone में तुम्हारा जो analog signal है analog यानि कि जो तुमने बोला वो डिजिटल में convert हो जाता है और डिजिटल में convert होने के बाद यह जो एंटीना है ठीक है यहां से पास होता है electromagnetic wave के फॉर्म में यानि कि बिदू चुम्ब की तरंगों की फॉर्म में निकलता है और निकलने के बाद वो जी आसे मैंटीना कैच कर लेता है अपने पास वाले टावर को वो चुम्ब की तरंग भेज देता है कुछ इस तरीके से से सेच्विशन रहती है भी बताने वाला हूं में ऐसे टावर फिट किये जाते हैं अब हम जानेंगे फॉन से बात करने का पूरा प्रोसीजर एक व्यक्ति जब दूसरे पर फॉन करता है तो वह कैसे कैसे बात कर पाता है क्या क्या सिस्टम लगा रहता है वह साथी चीजें जानते हैं अप ध्यान दो जब आप सिम सुर्ण रॉ अलेहँ से टिइंगल के चैडल की बाता है एक माइक्रोफों जो कि ऐना लग सिगनल वर दिजिटल सिगनल में ठीकिनल को चेंज करता है और यह-जो मोबाईल का एंटीन आ है वो वह जी एसम एंटीना तक बेजेगा तक जी सम एंटीना तक अब यह signal तो मिल गए, यहां से यहां तक का जो connection होता है, वो तो wireless होता है, अब उसके बाद जितना भी connection है, वो सब बायर की form में ही होगा, बिना तार के काम नहीं होगा, अब होगा क्या, यहां इस antenna से जो है, RF cable जोड़ी हुई होती है, क्या, RF cable, उन RF cables की मदद से, आपके mobile switching center के पास पहुचेगा, information, कि भाइस साब, इस ब्यक्तिने कहीं call लगाया है, डूडो डूडो जल्दी से कहां call लगाया है, तो पता चल गया, इस बाबू ने अपनी साना को call लगाया है, अब क्या करेगा, यह mobile switching center क्या करेगा, अब साना के पास का mobile switching center डूड़ीगा, साना के कौन सा मोबाइल सेंटर है तो भाई साब इसने डूड़ा जैसे कि मानलो यह अभी आगरा में वैठी हुए है आगरा से इन्हों ने दिल्ली में फॉन लगाया है तो देली के मोबाइल स्विचिंग सेंटर तक बात पहुंच गई आरेफ केवल के जड़िए इन समय केवल्स के संडु आते का मोबाइल स्विचिंग सेंटर तक बात पहुंचेगा कि सोणा के इस भाब tyre इसमें वाल यसलीी में यह switching center से इसके GSM Antina में बात पहुचेगी ठीक है अब वो GSM Antina क्या करेगा भाई सब GSM Antina इसको ये बात कर रही है न बड़ी है तरीके से तो इसके phone में अब आज को digital signal से फिर से analog signal में दे देगा जिससे अब जो ये boys जा रही थी बेब की phone में digital signal में वो अब आज की phone में convert हो गई तो यहां पर भी देख सकते हो आप wireless communication बस इतना ही है यहां होना थोड़ी अलग टैप की है वो अपना घर छोड़के दिल्ली मान लो चली मुंबई एक्टिंग करने के लिए अब बाबु अभी यहीं पर है तो बाबु ने phone लगा या अब क्या करेगा यह mobile switching center तो phone लगा देगा यहां से इसकी information को पास कर देगा लेकिन अब तो यह दिल्ली में नहीं जबकि इनका mobile इनका phone कहीं पहुंच चुका है तो कहां पहुंच गया है तो पता चला कि अब यह मुंबई में पहुंच गी है तो अब यहां से क्या जाएगा मुंबई के mobile switching center तक बात पहुंचेगी इसको बोलते हैं foreign switching center बोलते हैं ठीक है technical वासा में यानि कि अब वो अपनी location पर नहीं है location उसने change कर दी है तो foreign switching center तक पहुंचेगा फिर बाभू को आसपास के टावर को खोजेगा और टावर के पूरा procedure है क्योंकि इसके अंदर जो waves जाती है वो लगवाग light की speed से जाती है light की speed कित्ती होती है तीन लाग किलो मीटर पर सेकेंड तो इतनी रफ्तार से सारी बातें तुम्हारी पहुंचती है डिटल सिगनल्स में पहुंचती है और वो सिगनल्स में पहुंचने के बाद फिरियां पर analog यानि कि आवाज के फॉम में आ जाती है ठीक है तो पूरी की पूरी बात signals के फॉम यहां से इंटरनेट आता है टावर से यह राउटर से काम खतम ऐसा नहीं है बहुत लंबा है बहुत लंबा जाले जाल कुछ ऐसा है कि जैसे की मानों optical fiber के वल आपके इंडिया तक कनेक्ट है इंडिया से फिर आपकी स्टेट से आपकी सिटी तक सिटी से फिर वो जो तुमा प्रोसीजर तो समझ गए के और फाइवर केवल की गलियों से यह साधी यह चीज़ी आती है तीक है और फाइवर के वल काम कैसे करती है देखो जैसे अपका घर है मनलो अमेरिका से लेला के यहां से मजनू के पास रसिया में मनलो एक लब लैटर पहुंचाना तो क्या करेग डाकिया पहले वाधिसाब रसी रसी अदूर हो जाएगा इंडिया मल में क्या हरियाणा के हिसार हिसार में क्या फुक्र पर स्वार पूरा पूरा वगएरा सब होता है से आपकी information जाती है और फिर वापस आती है कहां से जैसे की मानो यह Google data center है जहां पर सारा का सारा data store है जो आप सर्च करते हो अब यह Google data center है आपने क्या किया आपने सर्च किया कुछ लेकिन हाँ सर्च करने से पहले एक चीज बता दू यह जो पीले पेज़े इसकी बुक है इसको बूलते है DNS server या DNS की किताब जिस पर क्या होता है IP address सबको पता है IP address होता है internet protocol address IP address सबको assign कर दिये जाते हैं अब IP address तो नंबरों में होते हैं बन बन इस तरीके से होते हैं देख रहे हो यह तो हर किसी को याद नहीं होते हर website का अपना एक IP address होता है और internet provider होता है internet provider होता है वो हर किसी के phone में अपना एक IP address देता है जो की phone का पता बताता है है ना internet protocol address ठीक है अब यहां पर क्या होता है जैसे कि यह मनलो IP address है तो यह तो याद नहीं है यह google.com का IP address है आपको क्या आद है google.com तुरंत याद हो जाता है twitter.com तुरंत याद हो जाता है लेकिन भाइसाब जब यह data जाता है तो वह IP address के phone में जाता है होता क्या है जब website में नाम assign करते हैं तो icann नाम की कंपनी है वह एना domain name assign करती है और उसके IP address भी देती है तो आप तो नाम सर्च करते हो लेकिन एक DNS server नाम की book होती है पूरी की पूरी जिसमें क्या है लिखा हुआ होता है कि यह youtube.com का यह IP address होगा जैसे यह अपने youtube.com सर्च क दिया तो DNS server में यह बात पहुचेगी वहां से IP address कलेक्ट करेगी और यह सीधे सीधे जैसे सीधे सीधे का जाएगी यह Google data center में और जो आप information सर्च कर रहे हो वो इस data center से कलेक्ट करेगी और बापस optical fiber cable की मदद से आपको दे देगी है ना दोगारा से यही बात धंग से समझत हैं आपने वह वाली डाइडी देखिए फॉन बुक जिसमें हर व्यक्ति का नाम होता है और इदर नंबर होता है सेम ऐसे इसमें domain name और IP address होते हैं DNS server में जो आप लोग सर्च करोगे वो यहां तक जाएगा फिर Google data center में यह सारी की सारी चीज़ें स्टोर होंगी बहां से पास आगई होगी मनलो आप सर्च करते हो सनी भाईया FIP क्या सर्च कर रहे हो सदी भाईया FIP या मेरा एक स्टार्ट अप है फण इन पाट साला आपने सर्च किया वहां मैं पढ़ाता भी हूं ठीक है तो होगा यूटीब पर जैसे या फन इन पाट साला सर्च करोगे वह ध तो यहां से आपको जो भी जानकारी चाहिए वह बापस आपके फोन में आ जाएगी और यह सब लाइट की स्पीड से हो रहा होता यह काम ठीक है अमेरिका से डाइरेक्ट आपके घर तक सारी चीज़ें आ जाती है तो यह है बाई साब इंटरनेट की सकतियां आगे चलते है आगे देखो यह तो बताई दिया में सब ठीक है यह माइक्रोवेव एंटीन है मोटा सा ठीक है आगे चलो यहां पर देखो बहुत सारी चीज़ें आपने 2G, 3G, 4G, 5G, बोल्ट, LTE यह सब पढ़ा होगा आज इनके बारे मैं जानते हैं जल्दी से देखो जैसे कि यह मेसेज भी कर सकते हो एक रुपया लगता था उस जमाने में बात करने में मेरे जमाने में नहीं मतलब मैं तो बच्छा हुआ करता था मेरे पापा के जमाने में ठीक है अब आगे सुनो यह नोकिया वाला फॉन देखा होगा उसी से तो 2G करते थे मैंने भी चला है भाई 2G लेकिन पैसा इतना नहीं लगता था उस टाइम पैसा देले देले रेडियूस होता गया अब 3G फॉन में क्या हो गया इंटरनेट भी आगया मैसेज भी आगया और कॉल करने की सुविदा भी आगी 4G फॉन जो है अभी जो आप 4G यूस करते हो उसमें इंटरनेट की इसमें क्या है बंजीवी पर सेकेंड की स्पीड आगई अब आपको पता स्पीड कम भी हो जाती होगी आपकी कभी-कभी यह स्पीड निर्वर करती है कि जैसे कि जीओ की टावर लगे हुए आसपास और जीओ के बहुत सारे कस्टूमर है जितने कस्टूमर इंटरनेट चल 5G एतनी एडवन्ज टेकनोलोजी कि इसमें इंटरनेट तो है फस्त व्डियो कौल भी कर सकते हो, बदिया तरीकी से बिना आठके और इसमें एसंने आपकी हरे आॹ-दैस happens तो रहे है की अपनेक्शन अनतहरा में अन्कमर दोशें है तो यही सारी चीज़ है अब एक डाउट आता है कि यह जब सैटलाइट से बात नहीं होती है सारे के सारे मोबैल नेटवर्क और यह ओप्टिकल फाइवर केवल की वजा से बात होती है तो फिर यह वाले फोन किसलिए इस्तमाल होते हैं तो देखो सही माहिने में बॉर्डर तो इस केस में सैटलाइट का उपयोग किया जाता है इसलिए यह जो बड़े बड़े लंबे फोन होते हैं सैटलाइट फोन होते हैं इनसे आप बात कर सकते हो ठीक है सैटलाइट से सिगनल जाएगा और जहां यह बात करना चारे हैं बात तक यह सिगनल जाएगा तो ऐसे ब डॉसरा वाला सिर्फ सुन सकता है उस टैम बोल नहीं सकता अगर दूसरा वाला जिस टैम बोल रहा है तो पहले वाले को चुपँ होना पड़ेगा यह हाप डॉप्लेक्स का मतलब है और जो हम इस्तमाल करते हैं वो लेकिन आपने आर्मी बालों को इस्तेमाल करते हुए देखा हुए सैटलाइट फॉन तो उसमें वह लोग कोड़ वर्ड भी इस्तेमाल करते हैं हेलो टैंगो चारी अपनी इंफर्मिशन को पास करते हैं अब अब अपनी तरफ दी आगा हो कही लिए कफान्य करते हैं अब और osaur अपनी तरफ दो एक घ्रत खतम होग गई है डेनल्त। अब चलिलो में अनुठ चिकल्ः दो तो आज के लिए इतना ही मुझे लगता है आपको यह चीज बहुत अच्छे से पसंद आई योगी बाई बाई टाटा